बद्दी में कार से 50 लाख की चरस के साथ दो गिरफ्तार। जिला पुलिस बद्दी द्वारा नशा तस्करों पर एक बड़ी कार्रवाई की गई है। संढोली के पास बद्दी पुलिस ने नाके के दौरान एक कार से 10 किलो से ज्यादा चरस के साथ दो लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार संढोली के पास नाका लगाकर पुलिस हर आने जाने वाले वाहन की तलाशी ले रही थी। जैसे ही एक टाटा नेक्शन कार मौके पर पहुंची तो पुलिस ने कार की तलाशी के दौरान कार से 10 किलो 200 ग्राम चरस बरामद की। पुलिस ने मौके पर कार में सवार दो युवकों को भी गिरफ्तार कर लिया। आपको बता दें कि कार सवार युवक चंबा जिले के रहने वाले हैं। फिलहाल पुलिस ने विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज करके आगामी जांच शुरू कर दी है। पुलिस का कहना है कि दोनों आरोपियों को नालागढ़ कोर्ट में पेश किया जाएगा और नालागढ़ कोर्ट से दोनों ही आरोपियों को रिमांड पर लेकर पूछताछ की जाएगी और उनसे पता लगाया जाएगा कि यह आरोपी कहां से अवैध नशे की खेप लाया करते थे और कहां कहां सप्लाई किया करते थे। पुलिस के मुताबिक इस 10 किलो चरस की कीमत राष्ट्रीय बाजार में 50 लाख से ज्यादा है। क्या बोले एएसपी अशोक वर्मा बद्दी? इस बारे में मीडिया से बातचीत करते हुए एएसपी बद्दी अशोक शर्मा ने बताया कि बद्दी पुलिस की टीम को गुप्त सूचना मिली थी और पुलिस ने नाका के दौरान जब एक कार की तलाशी ली तो उसे 10 किलो 200 ग्राम चरस बरामद हुई। पुलिस ने चरस समेत दोनों ही चंबा निवासी युवकों को गिरफ्तार कर लिया है। उनका कहना है कि दोनों ही आरोपियों से पूछताछ की जा रही है और उन्हें नालागढ़ कोर्ट में पेश करने के बाद रिमांड पर लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि रिमांड के दौरान पूछताछ में उन्हें और भी बड़े खुलासे होने की उम्मीद है। नेशन न्यूज के लिए बद्दी से हरजिंदर ठाकुर की रिपोर्ट।
अपडेट्स के लिए नेशन न्यूज़ को सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन के लिए रेड बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।